आज की इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम प्राइम डिस्कशन की बात करें तो पिछले दो वीक से प्राइम डिस्कशन नहीं हो रहा है, इसलिए कुछ Founding Members के मेरे पास मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल्स भी आ रहे हैं कि सूरज जी पिछले दो वीक से प्राइम डिस्कशन नहीं हो रहा है, ओपी थ्री सिक्सटी वेबिनार में आंसर भी नहीं आ रहे हैं, तो क्या चल रहा है, क्या हो रहा है। तो फ्रेंड्स मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। यस्टरडे नीरज सर ने एक सेशन कंडक्ट किया था, उसमें उन्होंने भी इस पॉइंट को टच किया कि प्राइम डिस्कशन करने का मतलब ये होता है कि कुछ अपडेट्स या इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर किया जाए। और जब कंपनी की तरफ से, एसर की तरफ से कोई अपडेट नहीं आ रही है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है, ऐसे में प्राइम डिस्कशन करना इतना इन्फॉर्मेटिव नहीं रह जाता है। और अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूं फ्रेंड्स, तो जब भी मुझे अपने चैनल पर कोई वीडियो अपलोड करना होता है तो मैं भी इन सारी चीज़ों को देखता हूं। वीडियो अपलोड करने का मेरा भी यही पर्पज़ रहता है कि आपको कुछ अपडेट मिले, कुछ इन्फॉर्मेशन मिले, आपको वीडियो में कुछ सीखने को मिले, तभी वीडियो का मतलब होता है, राइट। और अगर किसी दिन वीडियो नहीं आती तो आप समझ सकते हैं कि कोई खास यहाँ पे अपडेट नहीं रहती है। तो जब भी कोई अपडेट या इन्फॉर्मेशन रहे, कुछ सीखने को मिले, तभी हम वीडियो अपलोड करते हैं या फिर हमारे जो लीडर्स हैं वो वेबिनार कंडक्ट करते हैं। तो इन सारी बातों को आप ध्यान रखिए। रही बात ओपी थ्री सिक्सटी की, तो ओपी थ्री सिक्सटी वेबिनार में आज सर नहीं आए थे, राइट, वो हम सभी जानते हैं। अगर नहीं आए हैं तो डेफिनेटली वो हमारे लिए बिजी हैं। कहाँ बिजी हैं? स्पेशली हमारे इकोसिस्टम को लेकर बिजी हैं। इकोसिस्टम को जल्द से जल्द ऐसा लाइव करना चाहते हैं। आ, उसमें जो हमारा डेटाबेस है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से ध्यान में रख रहे हैं कि वो प्रॉपर रहे, मतलब जिस तरीके से पहले था उसी तरीके से वो सारी चीज़ें रहें, प्रॉपर रहें, इधर उधर ना हो। जिससे मान लीजिए हमारे ऑर्गेनाइजेशन में जो हमारे यूज़र्स हैं या फिर हमारा जो लॉगिन डिटेल है, प्रोफाइल डिटेल है या फिर फंडिंग वॉलेट का डिटेल है, जो भी वॉलेट की रिगार्डिंग जितनी भी सारी चीज़ें हैं, मतलब इकोसिस्टम के रिगार्डिंग जो भी हमारा डेटा है तो वो सिक्योर रहे, प्रॉपर रहे, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर ही सारा काम किया जा रहा है। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स कि इस वीक में जो अपना ओपी थ्री सिक्सटी वेबिनार होगा तो उसमें ऐसा आ सकते हैं और जो भी उनके पास अपडेट या इन्फॉर्मेशन होगी वो हमारे साथ शेयर कर देंगे। तो इन सभी चीज़ों के लिए हम लोग वेट कर रहे हैं फ्रेंड्स, और हम भी चाहते हैं कि जो हमारा इकोसिस्टम है वो जल्द से जल्द अगेन लाइव हो जाए और उसी के लिए ऐसा लगातार काम कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम लास्ट में आयसर के बर्थडे विशेष की बात करें तो आप सभी लोगों ने देखा होगा बर्थडे विशेष को हम Founding Members ने काफ़ी अच्छे से सेलिब्रेट किया। आ, कुछ Founding Members ने कुछ इवेंट करके सेलिब्रेट किया, कुछ लोगों ने आ, पोस्टर क्रिएट किए, सोशल मीडिया पे उसको शेयर किया। तो मतलब कई तरीक़ों से, डिफरेंट तरीके से आयसर के बर्थडे को सेलिब्रेट किया गया। और ये सारी चीज़ें देखकर अगर हमें इतनी खुशी हो रही है तो आप सोचिए फ्रेंड आयसर कितने खुश होंगे। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आयसर आएंगे तो हम सभी लोग देख पाएंगे फ्रेंड्स कि इन सारी चीज़ों के रिगार्डिंग उनका क्या रिएक्शन रहता है। और लास्ट में इतना ही बोलूँगा कि onpassive के साथ बने रहिए। आ, मुझे उम्मीद है कि हम सभी लोग जल्द ही इकोसिस्टम को अगेन यूज़ कर पाएंगे।